नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे होली के त्यौहार की। आज हम अपने इस वीडियो में जानेंगे कि हमें होली किस तरह से मनानी चाहिए, होलिका दहन की पूजा कैसी करनी चाहिए, किस किस सामग्री का यूज़ करना चाहिए और होलिका दहन वाले दिन हमें क्या नहीं करना चाहिए, और सबसे विशेष कि हमें पूजा किस वक्त पर करनी चाहिए। और अगर आपको ये मेरा ये वीडियो, मेरी ये जानकारी अच्छी लगती है तो आप इसे लाइक ज़रूर करिएगा। मेरे चैनल को इस प्रकार की जानकारी प्राप्त करने के लिए सब्सक्राइब जरूर करिएगा। सनातन धर्म में सभी पर्वों के लिए खास तरह की पूजा विधि और शुभ मुहूर्त बताए जाते हैं ताकि उस नियत समय पर पूजा करके ईश्वर की विशेष कृपा पाई जा सके। होली भी उन्हीं पर्वों में से एक है। रंगों के जरिए खुशहाली और रिश्तों को जोड़ने वाले इस खास पर्व में यदि सही समय और शुभ मुहूर्त पर पूजा की जाए तो जीवन में किसी प्रकार की भी कमी नहीं रहती है। तो चलिए हम जानते हैं कि होलिका दहन में हमें पूजा कैसे करनी चाहिए, किस विधि से करनी चाहिए। तो होलिका दहन की पूजा के लिए सबसे पहले हमें ये ध्यान रखना है कि जो पूजा कर रहा है वो होलिका के पास जाकर पूर्व दिशा की ओर मुख करके बैठ जाए। इसके बाद पूजन सामग्री जिसमें कि जल, रोली, अक्षत, फूल, कच्चा सूत, गुड़, हल्दी, मूंग, गुलाल और बतासे। उसके साथ हमें क्या लेना है? उसके साथ हमें लेना है नई फसल, वो गेहूं की भी हो सकती है और चने की भी। तो आप गेहूं या चने की पक्की बालियां ले लें या तो दोनों की ही ले लें। इसके बाद होलिका के पास ही आप जो आपने गाय के गोबर से जो ढाल बनाई है वो रखें और साथ ही साथ आपको लेना है चार मालाएं। वो मालाएं आपको कैसे बनानी है, गाय के उपले से छोटे-छोटे आपको अलग-अलग आकृति के खिलौने बनाने हैं, चांद बनाने हैं, सूरज बनाने हैं, तारा बनाने हैं, आप जो भी बना सकते हैं आपको वो छोटे-छोटे से बनाने हैं और उसकी चार मालाएं बना लेनी है और उन चार मालाओं को आप उनके साथ ही रख लें। अब इनमें से जो पहली माला होती है वो पितरों के लिए होती है, जो दूसरी माला होती है वो पवनसुत हनुमान जी के लिए होती है, जो तीसरी माला होती है वो हमारी शीतला माता के लिए होती है और चौथी माला परिवार के नाम से रखी जाती है। इसके बाद आपको जो होलिका है उसकी परिक्रमा करना है और परिक्रमा करने के साथ साथ आपको कच्चा सूत उसमें लपेटना है। आप परिक्रमा अपनी श्रद्धा के अनुसार कर सकते हैं, तीन बार कर सकते हैं, पांच बार कर सकते हैं या सात बार कर सकते हैं। इसके बाद आप जल को अर्पित करिए और जो आपके पास अन्य पूजन सामग्री है वो आप होलिका में चढ़ाइए, अनाज की बालियां भी चढ़ा दीजिए। इस तरीके से आप पूजा करिए और हाथ जोड़ करके उन्हें प्रणाम करिए और उनसे प्रार्थना करिए कि वो हमारी सारी विपत्ति, सारी आपदा अपने ऊपर ले लें। हम पूजा करते हैं तो हमें कुछ बातों का ख्याल भी रखना है कि आपको जो चक्कर है वो सही दिशा से लगाना है, आपको हमेशा पूरब की तरफ मुंह करके ही बैठना है। तो आप हमेशा छोटी-छोटी चीजों का भी ध्यान जब आप पूजा करिएगा तो रखिएगा। और अगर आप पूजा करने जा रहे हैं तो ये पूजा आपको बारह बजे से लेकर के पाँच बजे के बीच में ही करनी है, जब होलिका जलती नहीं है ये उसके पहले। कुछ लोग ये पूजा सुबह कर लेते हैं, मतलब बारह बजे से पाँच बजे के बीच में, क्योंकि कुछ लोग पूजा करने के बाद ही जल और अन्न ग्रहण करते हैं। कुछ लोग ये पूजा शाम को जब होलिका दहन का समय होता है जब होलिका जलने वाली होती है उस समय जाकर के करते हैं, तो सबकी अपनी अलग-अलग श्रद्धा होती है। अब एक खास बात ये भी है कि बहुत सारे लोग क्या होते हैं कि जो होलिका दहन तो हो गया, अब अगले दिन सुबह जिसे धुलंडी कहते हैं, जिस दिन हम रंग खेलते हैं, उस दिन क्या करते हैं कि उन्हें कहते हैं, कुछ लोगों का कहना होता है कि हमें आज दिन भर होली खेलनी है तो हम सुबह से नहाएंगे नहीं, लेकिन ये बहुत ही गलत है कि जो होलिका वाला दिन होता है, मतलब जो सुबह होली जिस दिन हम खेलते हैं वो दिन होता है, उस दिन आपको सुबह उठ के सबसे पहले नहा करके अपने नित्य कर्मों से निवृत्त होकर के अपने पितरों और देवताओं का पूजन करना चाहिए। और जो आपने होलिका जलाई है उसकी आप राख लेकर के आइए, उस राख को वंदना करिए, उस राख को अपने शरीर में लगाइए, टीका लगाइए, अपने आंगनों में सुंदर से गुलाल से एक रंगोली बनाइए, आप पृथ्वी माँ को प्रणाम करिए और ईश्वर से वंदना करिए कि वो आपके परिवार और आपके समाज को सुख और समृद्धि आशीर्वाद दे। तो चलिए अब हम जानते हैं कि होलिका दहन वाले दिन जो है हमें किस प्रकार के उपाय करने चाहिए, क्योंकि कुछ ऐसे उपाय होते हैं जो हम होलिका दहन वाले दिन ही करते हैं और जिसका हमें बहुत ही अच्छा फल भी प्राप्त होता है। तो चलिए जानते हैं कि वो कौन से उपाय हैं। तो सबसे पहला है कि जो आप होलिका दहन हो तो आप जो उसकी राख है आप उसे घर ले आइए, उसमें गंगा जल मिलाइए और गंगा जल मिलाने के बाद जो आपकी, जैसे अगर आपका बिजनेस है, फैक्ट्री है, दुकान है, तो आप उसमें जाइए और उसके कुछ छींटे उसमें डाल दीजिए। तो कहते हैं कि जो आपके दुकान में जो नकारात्मक ऊर्जाएं आ गई हैं वो सारी दूर हो जाएंगी और आपके बिजनेस में नई चमक दिखेगी। दूसरा है कि होलिका वाले दिन आप घर के जो मुख्य द्वार है, जो मेन दरवाजा होता है, उसमें राख मिलाकर गुलाल के साथ और छिड़क दीजिए। कहते हैं कि उससे आर्थिक समस्याएं भी दूर हो जाती हैं। तीसरा है कि होली के दिन सुबह बेलपत्र पर सफेद चंदन की बिंदी लगाकर अपनी मनोकामना को बोलते हुए शिवलिंग पर अर्पित करें। इसके बाद आप ऐसे 5 सोमवार को आप महादेव को इस तरीके से बेलपत्र अर्पित कर सकते हैं। चौथा है कि क्योंकि होली के दिन ही कहते हैं कि भगवान नरसिंह प्रकट हुए थे, इसलिए इस दिन लोग भगवान नरसिंह की पूजा करते हैं, नारियल चढ़ाते हैं उन्हें। तो इस दिन आप नरसिंह स्रोत का पाठ कर सकते हैं, उससे आपको कहते हैं कि कर्ज में मुक्ति मिल जाती है। तो ये तो हो गए उपाय जो आप होली में कर सकते हैं। बहुत सारे लोग हैं जो होली वाले दिन जो कंडे या जो उपले लेके जाते हैं होलिका दहन में जलाने के लिए, उनसे अपने बच्चों की नज़र उतार के ले जाते हैं। तो ये कहा जाता है कि जो आपके छोटे घर में छोटे-छोटे बच्चे हैं उन्हें नज़र नहीं लगती है। और बहुत सारे लोग ऐसा भी करते हैं कि जो 4 माला बनाते हैं उसके साथ एक 5वीं माला भी बनाते हैं और उस 5वीं माला को अपने बच्चे की नज़र उतार करके होलिका में जला देते हैं और कहते हैं कि जो बच्चे हैं उन, उन पे जो नज़र लगी हुई है वो दूर हो गई है।
होली पर रंगों का बहुत महत्व होता है। होलिका दहन पर गाय के गोबर से बनी मालाओं और उपलों का भी महत्व होता है। इस दिन होलिका दहन वाले दिन महिलाएं जो हैं वो गोबर के उपलों की माला बनाकर होलिका में चढ़ाकर पूजा अर्चना करती हैं। गांव से लेकर शहर तक सभी लोग उपलों की मालाएं होलिका में चढ़ाते हैं और इसे शुभ भी माना जाता है। तो चलिए जानते हैं कि इसे शुभ क्यों माना जाता है, हम क्यों होलिका में गोबर के उपलों की माला चढ़ाते हैं। मानता है कि गोबर की माला को बच्चों के और अपने भाइयों के सर के ऊपर से घुमाकर होली में चढ़ाया जाता है। ऐसा करने से बच्चों और भाइयों में जो बुरी नजर लगती है उससे हम उन्हें बचा लेते हैं। ऐसा करना धार्मिक दृष्टि से भी शुभ है, क्योंकि प्राचीन काल से चली आ रही परंपरा और जो हमारी प्रथा है उनके पीछे कोई ना कोई वैज्ञानिक कारण तो जरूर ही छुपे होते हैं। लेकिन आधुनिकता के दौर पर हम इन चीजों को छोड़ते जा रहे हैं। इसका एक बहुत वैज्ञानिक कारण ये भी है कि जो गाय के उपले होते हैं वो हमारे वातावरण को शुद्ध करते हैं। कि कहा जाता है कि जब गाय के उपलों को आग में जलाया जाता है तो जो हमारे प्रदूषण में जो हम उनका जो धुआं होता है, जो हमारे पर्यावरण में जीवाणु कीटाणु आदि फैले हुए होते हैं, वो उसको नष्ट कर देता है। तो ये भी एक बहुत बड़ा रीजन होता है कि जो होली में है हम गाय के बने हुए उपले चढ़ाते हैं। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद।